नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है HDV News पर। इस वक्त की आपको बड़ी खबर बता दें जो कि आ रही है मोदी कैबिनेट से जुड़ी हुई। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने मंत्रिमंडल में बड़ा फेरबदल किया है। जी हां, इस वक्त की बड़ी ब्रेकिंग, और ये बड़ा फेरबदल करते हुए kiren rijiju को कानून मंत्री के पद से हटा दिया गया है। उनकी जगह पर अब अर्जुन राम मेघवाल को कानून एवं न्याय मंत्रालय की जिम्मेदारी दी गई है। जी हां, इस वक्त की बड़ी खबर, लगातार कश्मकश चलते हुए और इसी बीच यहां पर मोदी कैबिनेट में बदलाव। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सलाह पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने मोदी कैबिनेट में इस बदलाव को मंजूरी दे दी है और इस नए बदलाव के मुताबिक अब तक कानून एवं न्याय मंत्रालय की जिम्मेदारी संभाल रहे नॉर्थ ईस्ट से आने वाले बीजेपी के बड़े नेता kiren rijiju को अब भू विज्ञान मंत्रालय यानी कि अर्थ साइंस मिनिस्ट्री सौंप दी गई है। तो ये बदलाव हुआ है, अर्थ साइंस मिनिस्ट्री मिली है kiren rijiju को। दरअसल राष्ट्रपति भवन की तरफ से जारी नोटिफिकेशन में बताया गया है कि अर्जुन राम मेघवाल को स्वतंत्र प्रभार सौंपा गया है और अर्जुन राम मेघवाल के पास संसदीय मामलों के राज्य मंत्री का जिम्मा भी है, यानी कि संसदीय मामलों के राज्य मंत्री की जिम्मेदारी भी वो निभा रहे हैं। kiren rijiju को रविशंकर प्रसाद की जगह जुलाई 2021 में कानून मंत्री नियुक्त किया गया था। 2019 में उन्हें खेल मंत्रालय का जिम्मा दिया गया था। अब ये एक तीसरा बदलाव जो है kiren rijiju में देखने को मिल रहा है इसी मोदी कैबिनेट में। अगर बात की जाए जुलाई 2021 में रविशंकर प्रसाद से भी इसी तरह कानून मंत्रालय छीना गया था। कानून मंत्री के तौर पर kiren rijiju के कार्यकाल में जजों की नियुक्ति के मुद्दे पर उनके और न्यायपालिका में लगातार टकराव की खबरें जो है वो देखने को मिली थी। हमेशा जो है सुर्खियां बटोरती थी ये खबरें। kiren rijiju शीर्ष न्यायपालिका में जजों की नियुक्ति वाले कलीजियम सिस्टम पर सार्वजनिक तौर पर तीखा हमला करते रहे हैं। वह इसे अपारदर्शी सिस्टम बताते हुए आलोचना करते रहे लगातार जजों को लेकर के। वहीं दूसरी तरफ मंत्रालय बदलने के बाद अब kiren rijiju की प्रतिक्रिया भी सामने आई है। kiren rijiju ने ट्वीट करते हुए लिखा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मार्गदर्शन में कानून मंत्री के रूप में सेवा करने का सम्मान मिला। मैं सीजेआई यानी कि chief justice of India DY chandrachud, supreme court के सभी जजों और हाई कोर्ट के सभी जजों, लोअर जुडिशरी और सभी कानूनी अधिकारियों को धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने जनता के लिए न्याय को सरल बनाया। तो इनका धन्यवाद किया kiren rijiju ने। आगे उन्होंने कहा कि मैं बीजेपी के एक विनम्र कार्यकर्ता के रूप में अर्थ साइंस मिनिस्ट्री में भी उसी जोश के साथ काम करके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विजन को पूरा करने उत्सुक हूं। अब इसको लेकर के लोगों की भी प्रतिक्रिया सामने आ रही है। जब ये खबर तड़के सुबह सामने आई, लोगों का क्या कहना है वो प्रतिक्रिया भी आपको बताते हैं। कर्नल रोहित देव वो इसको लेकर के कह रहे हैं, पहले नमस्कार कर रहे हैं kiren rijiju जी को और कह रहे हैं कि अत्यंत प्रतिबद्धता और दूरदर्शिता के साथ आपके सक्षम नेतृत्व में भारतीय खेलों में बहुत परिवर्तन और न्यायिक क्षेत्र में बहुत पहल हुई है। तो यानी कि उनके जो स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री रहते हुए कार्यकाल में जो चेंजेस आए उसको भी लोग रिकॉल कर रहे हैं। आगे उन्होंने कहा कि आशा है कि न्यायिक सुधार जैसा कि नरेंद्र मोदी टीम द्वारा शुरू किया गया और परिश्रम से, मेहनत से आगे बढ़ाया गया, चल रहे दशक के अंत से पहले फलीभूत होगा। आप सभी को आपके भविष्य के प्रयासों के लिए अनेकों अनेक शुभकामनाएं। और आगे उन्होंने कहा कि उम्मीद है कि जल्द ही आपके नव अवतार में, जो इनको भूविज्ञान में जिम्मेदारी मिली मंत्रालय में, उसके लिए कहा नव अवतार में आपसे जो है मुलाकात होगी। आपका समर्थन करने के लिए आपकी टीम, जो टीम लगी हुई थी रिजिजू ऑफिस, उनको कहा कि उनको धन्यवाद क्योंकि हम अपने राष्ट्र को आगे ले जा रहे हैं। शुभकामनाएं और हार्दिक बधाई। तो यहाँ पर शुभकामनाओं का दौर जो है वो शुरू हो चुका है। इस बीच अंशुल, वो Twitter यूजर, वो यहाँ पर कह रहे हैं कि पहली बार हमारे पास एक ऐसा मंत्री था जिसने कम से कम न्यायपालिका में कुछ आवश्यक सुधार लाने के बारे में खुलकर बोलने का साहस किया। विशेष रूप से न्यायाधीशों के चयन पर जो है वो उन्होंने कहा कि न्यायाधीशों के चयन पर जो इनका जो है स्टैंड खुलकर सामने आया, न्यायाधीशों द्वारा की गई मौखिक टिप्पणियों और मामलों की उच्च पेंडेंसी पर आपकी कमी खलेगी। नए पोर्टफोलियो के लिए शुभकामनाएं। तो यहां पर लोग ये भी कह रहे हैं कि आपकी कमी खलेगी जो आप लगातार मुखरता से बोलते रहे हैं कोलिजियम सिस्टम को लेकर के। वहीं अब आपको अर्जुन राम मेघवाल के बारे में भी आपको बता दें, जिनको अब ये बड़ी जिम्मेदारी मिली है। अर्जुन राम मेघवाल राजस्थान से आते हैं, भारतीय जनता पार्टी के बड़े दलित चेहरों में से एक हैं अर्जुन राम मेघवाल। वह अपनी सादगी के लिए जाने जाते हैं, अक्सर उन्हें साइकिल चलाते हुए काम पर जाते हुए देखा जाता है। राजस्थान की अगर बात की जाए तो इसी साल अंत में विधानसभा चुनाव भी होने हैं, तो लोग उसको उसको भी साथ कर देख रहे हैं कि क्या उसलिए इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी गई। उन्हें कानून मंत्रा-, मंत्रालय जैसी अहम जिम्मेदारी दिए जाने को राजस्थान साधने की कोशिश के तौर पर भी देखा जा रहा है कि कर्नाटक चुनाव के नतीजे आने के बाद ऐसा बदलाव किया गया कैबिनेट में। अर्जुन राम मेघवाल जहां एक तरफ उनकी सादगी के लिए जाने जाते हैं, वह एक ऐसे नेता हैं जिन्होंने अपनी पहचान और अपनी सादगी को हमेशा महत्व दिया है। राजस्थान की पगड़ी जो है वो हमेशा आप उनके सर पर सजाए हुए देख सकते हैं, हमेशा जो है वो पहनते हैं राजस्थानी पगड़ी, अपने कल्चर को जो है वो बढ़ावा देते हैं। वहीं कुछ लोग अब ये भी सवाल उठा रहे हैं सोशल मीडिया पर, कुछ विपक्षी लोग सवाल उठा रहे हैं कि अर्जुन राम मेघवाल को कानून मंत्रालय दे दिया गया, क्या राजस्थान के लिए इतना सब कुछ किया जा रहा है? लेकिन आपको अर्जुन राम मेघवाल के बारे में बता दें तो प्रशासनिक अधिकारी भी रह चुके हैं अर्जुन राम मेघवाल। जी हां, राजनीति में आने से पहले, पॉलिटिक्स में आने से पहले अर्जुन राम मेघवाल राजकीय सेवा में थे।
वह उन्नीस सौ बयासी में राजस्थान प्रशासनिक सेवा में चयनित हुए थे। उन्होंने पूर्व उप मुख्यमंत्री हरीश चंद्र भाभा के ओएसडी के रूप में भी काम किया है। तो यानी कि उनको प्रशासन का भी जो है लेखा जोखा वो जानते हैं। इतना ही नहीं, आरएएस से पदोन्नत होकर मेघवाल आईएएस बने। जी हां, आईएएस बने और चूरू जिला कलेक्टर भी रहे। मेघवाल की सादगी को लेकर इससे बड़ा उदाहरण क्या देखा जा सकता है कि सरकार की तरफ से कार मिलने के बावजूद, कार मिलती है सभी सांसदों को, कार मिलने के बावजूद भी वह साइकिल में घूमना पसंद करते हैं। उनकी ये पसंद चर्चा में उस समय ज्यादा आई जब वह शपथ ग्रहण समारोह में राष्ट्रपति भवन भी साइकिल लेकर पहुंचे थे। तो यहां पर जो लोग सवाल उठा रहे हैं अर्जुन राम मेघवाल को लेकर के, वो जिला कलेक्टर भी रह चुके हैं, बड़े प्रशासनिक जो है पदों पर काम किया है उन्होंने, तो उनको जानकारी है इन सब चीजों की। तो यहां पर ये सब कहना कि कानून मंत्रालय ऐसे ही किसी को उठा करके दे दिया, तो यहां पर उससे पहले सोच विचार करना चाहिए बाकी विपक्षियों को, बैकग्राउंड देखना चाहिए यहां पर विपक्षियों को। बहरहाल तो ये जो बदलाव किए गए यहां पर, एक तरफ जो kiren rijiju को अब लॉ मिनिस्ट्री से हटा करके अर्थ साइंस मिनिस्ट्री दी गई और दूसरी तरफ अर्जुन राम मेघवाल को अब जो है पहले से ही जो है वो राज्य मंत्री के रूप में काम कर रहे हैं, अब जो उनको अतिरिक्त प्रभार यहां पर मिला है वो कानून और न्याय मंत्रालय के रूप में मिला है। अब इस पर आपका क्या कहना है, आपकी क्या राय है, आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। उससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।